Hello guys, welcome to the channel, this is your host Sunil और आज हम बात करने वाले हैं टाटा टियागो और Tata Tiago NRG के बारे में। टाटा टियागो जो काफ़ी समय से टाटा मोटर्स की one of the best selling car साबित हो रही है जब से उसको लॉन्च किया गया है, और हाल ही में टाटा ने टाटा टियागो का जो है एनआरजी मॉडल भी लॉन्च किया गया है। टाटा टियागो का एनआरजी टाटा टियागो के नॉर्मल मॉडल से थोड़ा सा अलग है क्योंकि इसको क्रॉसओवर की तरह लॉन्च किया गया है और इसके लिए इसमें कुछ चेंजेस भी किए गए हैं। और दोनों की प्राइसिंग अगर top end Tata Tiago X Z की तुलना Tata Tiago NRG से की जाए तो दोनों की प्राइसिंग लगभग सेम है, आ, कुछ बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है, कुछ सत्ताईस या अट्ठाईस हज़ार रुपये का ही अंतर है। तो twenty seven twenty eight thousand के डिफरेंस पे हम इन दो कार्स को जरूर कंपेयर कर सकते हैं। और हम जानेंगे इस वीडियो में कि अगर आप टाटा टियागो का एक्सजेड खरीदना चाहते हैं, यानी कि टाटा टियागो के टॉप एंड वेरिएंट के साथ जाना चाहते हैं, तो क्या आप Tata Tiago NRG की तरफ शिफ्ट हो सकते हैं, या फिर अगर आप Tata Tiago NRG खरीदने की सोच रहे हैं तो क्या आप टाटा टियागो का top end variant X Z के साथ जा सकते हैं या नहीं। तो चलिए इस वीडियो में इसको डिटेल से जानते हैं कि दोनों में क्या कुछ डिफरेंसेस हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, टाटा टियागो का जो एक्सजेड वेरिएंट है यानी कि टॉप एंड वेरिएंट, उसमें और Tata Tiago NRG में सेम इंजन दिया गया है, लेकिन यहाँ पे टाटा टियागो के एनआरजी के इंजन जो कि सेम है, टाटा टियागो वाला इंजन ही है, लेकिन इसको रिफाइन किया गया है, रीट्यून किया गया है ताकि ये आपको थोड़ा बेहतर परफॉर्मेंस दे पाए, थोड़ा बेहतर पिकअप दे पाए। तो अगर आपको एक बेटर पिकअप, बेटर परफॉर्मेंस और थोड़ा सा कम साउंड करने वाला, कम नॉइज करने वाला इंजन चाहिए तो आप Tata Tiago NRG की तरफ बिल्कुल जा सकते हैं। लेकिन यहाँ पे एक बात और बता दूं आपको कि टाटा टियागो में आने वाले मल्टी ड्राइव मोड यानी कि सिटी, इको, स्पोर्ट्स मोड, ये ड्राइविंग मोड्स आपको Tata Tiago NRG में नहीं मिलेंगे। Tata Tiago NRG सिर्फ मैनुअल ट्रांसमिशन में ही आपको मिलेगा, यानी कि इसमें आपको एएमटी का ऑप्शन नहीं मिलेगा, जो कि आपको टाटा टियागो एक्सजेड के साथ Tata Tiago X Z A variant में मिल जाता है। तो ये था बेसिक डिफरेंस दोनों के इंजन में और ट्रांसमिशन सिस्टम में। एक एएमटी के साथ आती है, दूसरी एएमटी के साथ नहीं आती है, लेकिन दोनों ही डीजल और पेट्रोल दोनों में ही आपको मिल जाएंगे। अब हम बात कर लेते हैं दोनों ही कार्स के सेफ्टी फीचर्स के बारे में। तो दोनों ही कार्स का जो सेफ्टी है वो भी सेम ही है, दोनों में ही A B S, E B D, dual airbag जैसे सेफ्टी फीचर्स आपको मिल जाते हैं। यानी कि टाटा टियागो के top end variant X Z में भी आपको सारे सेफ्टी फीचर मिलते हैं और Tata Tiago NRG में भी आपको सारे सेफ्टी फीचर्स मिल जाते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि दोनों के डायमेंशंस में क्या कुछ चेंजेस किए गए हैं। क्योंकि Tata Tiago NRG को एक क्रॉसओवर की तरह लॉन्च किया गया है और मार्केट किया जा रहा है, तो इसीलिए उसमें जो है टाटा टियागो की तुलना में उसके डायमेंशंस को भी थोड़े से बढ़ाए गए हैं। यानी कि टाटा टियागो NRG जो है वो टाटा टियागो से थोड़ी सी लंबी, थोड़ी चौड़ी और थोड़ी ऊंची कार होने वाली है या है। तो आप एक्चुअल डायमेंशंस आप स्क्रीन पे देख सकते हैं दोनों ही कार्स के। तो definitely Tata Tiago NRG एक थोड़ी सी मो एसयूवी लुक के साथ लॉन्च की गई है, क्रॉसओवर लुक दिया गया है। तो अगर आपको ज़्यादा थोड़ा सा बड़ा और थोड़ा सा ज़्यादा एसयूवी टाइप की कार चाहिए तो आप Tata Tiago NRG की तरफ जरूर जा सकते हैं। इसके साथ ही अगर हम बात करें दोनों के एक्सटीरियर लुक की, तो एक्सटीरियर लुक लगभग सेम है, बस इसमें आपको Tata Tiago NRG में कुछ आपको फीचर्स मिल जाएंगे जो आपको टाटा टियागो के नॉर्मल मॉडल से इसको अलग बना देते हैं। जैसे कि इसमें आपको इन्फिनिटी ब्लैक रूफटॉप मिल जाता है और इसमें आपको रूफ रेल्स के ऑप्शन भी मिल जाते हैं, जबकि टाटा टियागो के नॉर्मल मॉडल में आपको इन्फिनिटी रूफटॉप नहीं मिलता है। इसमें आपको बॉडी कलर्ड रूफटॉप ही मिलता है और साथ ही साथ इसमें रूफ रेल्स का ऑप्शन नहीं मिलता है। और इसमें आपको Tata Tiago NRG में आपको स्क्वायर और सर्कल का कॉम्बिनेशन करके अलॉय व्हील्स का डिजाइन बनाया गया जो काफी अट्रैक्टिव दिखता है, जबकि टाटा टियागो में आपको multi spoke circular alloy wheels ही मिलते हैं। तो यहाँ पे अलॉय व्हील्स के मामले में भी NRG का अलॉय व्हील्स थोड़े ज़्यादा बेटर लुक के साथ आए हैं, थोड़े रिफ्रेशिंग लुक है और थोड़ा अच्छा भी दिख रहे हैं टाटा टियागो के अलॉय व्हील्स की तुलना में। अगर हम बात करें एक्सटीरियर के और मेजर डिफरेंस की, तो यहाँ पे आपको एक सौ सत्तर एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस आपको टाटा टियागो के नॉर्मल मॉडल में मिलता है, जबकि आपको Tata Tiago NRG में एक सौ अस्सी एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाएगा। हालांकि ये ग्राउंड क्लियरेंस ज़्यादा मैटर नहीं करता है, लेकिन फिर भी अगर आपको एक क्रॉसओवर और एसयूवी लुक चाहिए तो आप Tata Tiago NRG के इम्प्रूव्ड या बढ़े हुए ग्राउंड क्लियरेंस के साथ जा सकते हैं, जो आपको गाँव और छोटे शहरों के खराब रास्तों पे चलाने में भी काफ़ी मदद करेंगे। अब हम बात कर लेते हैं दोनों के इंटीरियर की। तो इंटीरियर दोनों का लगभग सेम ही है, लेकिन जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि थोड़े से इसके डायमेंशंस को बढ़ाए गए हैं NRG में, तो Tata Tiago NRG में आपको थोड़ा बेहतर स्पेस जरूर मिल जाएगा इंटीरियर में, यानी कि आपको लेग रूम, हेड रूम और शोल्डर रूम थोड़े से इम्प्रूव्ड मिलेंगे Tata Tiago NRG में। साथ ही इंटीरियर में कुछ एलिमेंट्स भी थोड़े बहुत ट्विक किए गए हैं, जो आप देखेंगे कार को तो आपको समझ में आ जाएगा। ज़्यादा बड़े चेंजेस नहीं है, लेकिन फिर भी Tata Tiago NRG में थोड़े से बेहतर करने की कोशिश की गई है। और सबसे बड़ा जो चेंज इंटीरियर में आपको देखने को मिलेगा वो है कि वो ये है कि Tata Tiago NRG में आपको फाइव इंच का टच स्क्रीन एंटरटेनमेंट सिस्टम मिल जाएगा, जबकि टाटा टियागो एक्सजेड में आपको नॉर्मल हरमन का एट स्पीकर वाला इंफोटेनमेंट सिस्टम ही देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको touch screen infotainment system N R G में मिलेगा, जिसमें आपको three D navigation, voice command जैसे फीचर्स भी आपको मिल जाएंगे। तो ये तो था डिफरेंस दोनों के एक्सटीरियर में, इंटीरियर में, डायमेंशंस में, सेफ्टी में। तो अगर हम ध्यान से इन दोनों कारों की कंपैरिजन करें तो आपको सत्ताईस या अट्ठाईस हजार रुपए के डिफरेंस में आपको टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है, इम्प्रूव्ड डायमेंशंस मिलते हैं, इंटीरियर स्पेस भी ज़्यादा अच्छा मिलता है और साथ ही साथ आपको ज़्यादा रिफाइंड इंजन भी मिल जाता है और साथ ही साथ आपको ग्राउंड क्लियरेंस भी थोड़ा ज़्यादा मिल जाता है। तो अगर इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए देखा जाए तो Tata Tiago NRG एक ज़्यादा बेहतर डिसीजन होगा अगर आप लेना चाहते हैं तो, और ये एक बेहतर कार होगी प्राइस कंपैरिजन को देखा जाए तो। तो मेरे हिसाब से आप Tata Tiago NRG पे अगर अपना बजट सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार रुपये से बढ़ा सकते हैं तो आप टाटा टियागो एक्सजेड की जगह पे Tata Tiago NRG की तरफ जरूर जा सकते हैं। आप क्या सोचते हैं इस बारे में जरूर कमेंट करके बताइए नीचे। और अगर आपके पास कुछ सवाल है, कुछ सुझाव है या आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट करके नीचे पूछ सकते हैं, हम आपके सवालों के जवाब देने की पूरी पूरी कोशिश करते हैं। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और साथ में ही नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो इस वीडियो में बस इतना ही। मैं मिलता हूं आपको ऐसे ही किसी और वीडियो में, तब तक के लिए सीट बेल्ट पहनिए, सुरक्षित चलिए। Bye bye, take care.